यह हैं दोस्तो अगर आपने SSC CGL 2024 का फॉर्म भरा है तो यह जो वीडियो है वो आपके लिए है SSC ने दोस्तो आठ अगस्त 2024 के लिए अपनी ओफिस्यल वेपसाइट पर दो इंपोर्टन नोटिस पब्लिस किये हैं तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि यह दोनो नोटिस क्या है और आपके लिए क्यों जरूरी है तो चलिए दोस्तो स्टाट करते हैं आज की वीडियो तो तो सबसे पहले वालो जो नोटिस है वो इस प्रकार है कि आपके टियर बनके एक्जामनेशन की जो डेट है वो आ चुकी है आप देख सकते हैं दोस्तो 9 सितंबर 2024 से 26 सितंबर 2024 के बीच में जो है वो आपके exam conduct कराए जाएंगे tier 1 के ठीक है second notice की तरफ चलते हैं दोस्तो second notice जो है वो दोस्तो काफी important है आपने SSC CGL 2024 का form apply कर दिया है लेकिन अगर आपके form में कुछ correction या फिर changes आपको कराने हैं आपने form को भरते समय या फिर किसी से भरवाते समय कुछ mistakes कर दी है तो आपके लिए ये notice बहुत important है ठीक है आप देख सकते हैं दोस्तो window for application form correction तो आपकी application form में आपने अगर कोई correction कराना है तो ये जो window है दोस्तो वो 10 अगस 2024 से 11 अगस 2024 को रात को 11 बजे तक जो है वो खुली रहेगी मतलब 10 अगस 2024 से रात को 11 अगस 2024 की रात यानि की 300 बजे तक यानि की 11 बजे तक आप अपने form में कोई भी correction अगर कराना चाहते हैं तो कर सकते हैं 11 अगस 2024 के बाद में रात को 11 बजे के बाद में अगर आपकी request जाएगी तो उसको reject कर दिया जाएगा यहाँ पर साफ साफ SSC की द्वारा बताए गया है तो दोस्तो यही दून अपडेट है उम्मिद करते हैं आपके form में अगर कुछ correction होगा तो इस notification का आप जो है वो फायदा उठाएंगे तो चलिए दोस्तो कल फिर में लेंगे एक नई वीडियो के लिए लेकर तब तक के लिए नमस्कार और अगर SSC CGL की form आपने वरा है तो हमारे चनल को सब्सक्राइब कर लिजिए लेटेष्ट अपडेट पाने के लिए हैं तो चलिए दोस्तो कल फिर में लेंगे एक नई व